नमस्कार, capital tv का खास शो 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। ED की chargesheet ने शराब नीति घोटाले में फंसे दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की मुश्किलों को कई गुना बढ़ा दिया है। अरविंद केजरीवाल के साथ साथ आम आदमी पार्टी को भी आरोपी बनाया गया है। आपकी मान्यता तक पर खतरा मंडरा गया है। खतरा ऐसा है कि अब केजरीवाल को इस्तीफा देना ही होगा। तो शराब घोटाले में कैसे पूरी आम आदमी पार्टी फंस गई है, कैसे केजरीवाल की मुसीबत दोगुनी हो गई है, आज इस पर चर्चा करेंगे। साथ ही मुसीबत Rahul Gandhi की भी बढ़ गई है। Rahul Gandhi raebareli की जीत के सहारे उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की कमान को मजबूत करने के फिराक में है, पर Akhilesh Yadav की तैयारी Rahul Gandhi पर भारी पड़ रही है। तो वहीं कल होने वाले महाराष्ट्र विधान परिषद चुनाव को लेकर भी लड़ाई दिलचस्प नजर आ रही है। तो MLC चुनाव में किसके हाथ लगेगी बाजी, इस पर भी आज चर्चा करेंगे। बताएंगे कि कैसे हर जगह विपक्ष बेदम है। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar और executive editor Rajiv ji. Sir, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
ED की chargesheet को लेकर हर दिन नए नए खुलासे हो रहे हैं, कैसे अरविंद केजरीवाल फंस गए हैं?
देखिए, अब क्या खुलासा होना बाकी है? कुछ खुलासा होना बाकी नहीं है। अब तो बस एक ही काम बाकी है कि अगर अरविंद केजरीवाल की आंखों में जरा सा भी शर्म बाकी है तो उनको अब इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि आप इस प्रक्रिया को समझिए। एक बार आप चार्ज शीटेड हो जाते हैं और कोर्ट उस chargesheet को एक्सेप्ट कर लेती है। क्या कहा जज कावेरी बावेजा ने कि there is ample evidence, sufficient evidence कि केजरीवाल इस पूरे खेल में शामिल है। और chargesheet दायर हो जाने के बाद अब तो उनकी पेशी होगी। अब सारी चीजें कोर्ट के सानिध्य में है। chargesheet देने का मतलब यह है कि एजेंसी ने chargesheet दे दिया, अब chargesheet के ऊपर कब जिरह होगी, क्या फैसला होगा, कितना टाइम दिया जाएगा, कितना फास्ट इसको सुना जाएगा, ये सब अब कोर्ट के दायरे में आ गया। कहने का मतलब कोर्ट ने प्राइमा फेसी अरविंद केजरीवाल को एक आरोपी मान लिया है। तो ये जो कह रहे थे अभी तक कि कोई सबूत नहीं जी, कोई पैसा नहीं मिला जी, यहां छापेमारी मार लिया, वहां छापे कर दिया, वहां छापे। भाई मनीष सिसोदिया को सुप्रीम कोर्ट से भी नहीं मिला राहत, लेकिन फिर भी इनका जो पुराना टेप रिकॉर्डर जो है वो रिवाइंड हो हो करके जो है वो चलता रहता है और भोंपू के तरह मीडिया वाले दिखाते रहते हैं। अब तो सवाल ये करना चाहिए कि ये आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल, और आम आदमी पार्टी कहे तो केजरीवाल के अलावा कुछ नहीं इस पार्टी में, सर्वे सर्वा है वो, तो इनको तो इस्तीफा देना चाहिए। अगर ये इस्तीफा नहीं देते हैं तो जो हिंदुस्तान में अब तक की जो परंपरा रही है, जिस परंपरा को अभी हाल तक निभाया हेमंत सोरेन ने, उस परंपरा को तोड़ने का आरोप इसके ऊपर लगेगा कि ये भ्रष्टाचार में फंसा रहा, चार्जशीटेड हो गया। भाई कम से कम ये भी चलो भाई चार्जशीट तक इंतजार कर रहे थे कि भाई ठीक है, यह आर्गुमेंट तब तक चल रहा था कि बीजेपी वाले फंसाना चाह रहे हैं, एजेंसी को पीछे लगा दिया गया है, कोई सबूत नहीं। ये सारी बातें तब तक वैलिड है जब तक चार्जशीट को जो है कोर्ट मान न ले। कोर्ट ने मान लिया चार्जशीट, मतलब सफिशिएंट सबूत। सबूत क्या क्या है?
लेकिन केजरीवाल इतने धृत है और जब उनको सुप्रीम कोर्ट से अंतरिम जमानत मिली थी चुनाव प्रचार के लिए तो भी उन्होंने कहा था कि मैं इस्तीफा नहीं दूंगा। क्या लगता है अब देना पड़ेगा?
देखिए, देना ही चाहिए, और अगर इस्तीफा नहीं दे रहा है तो वो चाहे वो लोअर कोर्ट हो, चाहे वो हाई कोर्ट हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे वो केंद्र की सरकार हो, चाहे वो राष्ट्रपति हो, ये सब के चेहरे के सामने खड़ा होकर के उनका मजाक उड़ा रहा है और सारे के सारे लोग मूक दर्शक बने हुए हैं। कभी किसी ने ये सोचा था? संविधान बनाने वालों ने कभी नहीं सोचा था कि ऐसा कोई बेशर्म आदमी आ जाएगा जो जेल चला जाएगा और ये कहेगा कि मैं जेल से मैं सरकार चलाऊंगा। भाई जलीलता ने दिया, लालू यादव ने, कौन नहीं दिया? ऐसा कोई व्यक्ति नहीं जो जिसने जो है इस्तीफा नहीं दिया। ये पहला कलाकार है, पहला कलाकार है ये। और ये सारी चीजें हो रही है तो लानत है ऐसे सिस्टम के ऊपर, लानत है ऐसे जुडिशरी के ऊपर, लानत है ऐसे केंद्र सरकार के ऊपर कि आपके सामने हिंदुस्तान के डेमोक्रेसी का मजाक उड़ाया जा रहा है और सारे लोग मूक दर्शक बने हुए हैं।
बिल्कुल सर, और ऐसा पहली बार भी हुआ है कि जब किसी पार्टी को आरोपी बनाया गया है। ईडी की chargesheet में आरोपी नंबर 38 आम आदमी पार्टी है। क्या अब आम आदमी पार्टी की मान्यता खतरे में आ गई है?
देखिए, मान्यता पर अभी सवाल नहीं उठ रहा है, लेकिन ये चुनाव आयोग के पास शिकायत की जाएगी। ये चुनाव आयोग के ऊपर है कि आम आदमी पार्टी के खिलाफ कैसी कार्रवाई करती है। इसमें ज्यादा समय लगा ईडी को, इसीलिए क्योंकि अभी तक किसी पार्टी को ED ने अब तक किसी भी समय में मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेस में नहीं फंसाया था, मनी लॉन्ड्रिंग के चार्ज किसी के ऊपर नहीं लगा था। लेकिन जब उसके डेफिनेशन को देखा गया तो ED के सामने सबूत मिले कि जैसे इंडिविजुअल पर्सन और इंडिविजुअल के समूह की कंपनी पर हम अगर लगा सकते हैं मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेज, तो फिर ये पार्टी भी तो ऐसे ही रजिस्ट्रेशन होती है इसकी भी। इसीलिए कंपनी के आधार पर पार्टी को भी इसमें आरोपी बनाया गया। और यही नहीं, आम आदमी पार्टी ने वो रास्ता खोल दिया है। आम आदमी पार्टी के बाद सीपीएम के ऊपर यह आरोप लगने वाला है कन्नूर कोऑपरेटिव बैंक घोटाले में, उसमें भी सीपीएम को आरोपी बनाया जाएगा, जैसा कि खबरें अभी तक आ रही है कि आम आदमी पार्टी के बाद दूसरा नंबर उसका होगा। अब इस पूरे मामले को चुनाव आयोग के पास भेजा जाएगा। और दूसरी सबसे बड़ी बात यही है कि इस मामले में आम आदमी पार्टी आरोपी है, गोवा में पैसा खर्च हुआ है, गोवा के कारण इनको आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी की मान्यता दिलवानी है। तो ऐसे में अगर गोवा के चुनाव पर इलेक्शन कमीशन की नजर जाएगी और जिन लोगों ने इस ब्लैक मनी के पैसे से चुनाव जीते हैं उस जगह पर अगर उन उम्मीदवारों को चुनाव से हटा दिया जाएगा तो उसके बाद आम आदमी पार्टी की राष्ट्रीय पार्टी की मान्यता सबसे पहले खत्म होगी और उसके बाद आगे इनको किस तरीके से समस्याओं का सामना करना पड़ता है ये तो चुनाव आयोग डिसाइड करेगा कि क्या इसके पास वो निशान रहने चाहिए जो कि एक पार्टी की मान्यता देने के बाद इनको मिला है, या फिर इनके सारे लोगों को उसी तरह से चुनाव लड़ाया जाए जैसे कि कोई इंडिपेंडेंट कैंडिडेट लड़ता है, या फिर जो रिकॉग्नाइज पार्टी नहीं होती है वो भी चुनाव लड़ती है, तो एक चुनाव विशेष के लिए उसे कोई सिंबल प्रदान किया जाता है। तो ये सारे जो मामले हैं अभी चुनाव आयोग के पास हैं, लीगल एडवाइस लिया जा रहा है कि अब ऐसी परिस्थिति में कौन सा एक्शन लिया जा सकता है।
बिल्कुल सर, बात Rahul Gandhi की करें तो Rahul Gandhi रायबरेली की जीत से बड़े गदगद है, दो दौरे भी कर चुके हैं, हाथरस भी गए, रायबरेली भी गए, लेकिन Akhilesh Yadav जो लखनऊ से लेकर दिल्ली में लगातार बैठकें कर रहे हैं, उनकी तैयारी कैसे Rahul Gandhi पर भारी है?
देखिए, Rahul Gandhi और कांग्रेस पार्टी के तमाम लोगों को ये लगने लग गया कि ये राइट टाइम है कि कांग्रेस पार्टी को फिर से रिवाइव किया जाए। कांग्रेस पार्टी अलग योजना बना रही है और इस योजना के बारे में राहुल Akhilesh Yadav को जानकारी मिल गई कि भाई ये क्या चल रहा है, ये लोग क्या सोच रहा है। आप ये समझिए, कि जीत के बाद इन्होंने विजय यात्रा निकालने की कोशिश की, एक दिन निकला, आगे के तीन दिनों के ऊपर पाबंदी लग गई, क्योंकि Akhilesh Yadav की तरफ से साफ कर दिया कि भाई जीता हूं मैं, सब कुछ किया मैं, और दही चाटने के लिए आ गए Rahul Gandhi, ये तो चलेगा नहीं। अब मूल बात क्या है, कहां डिफरेंसेस पैदा हो रहे हैं। अभी कल उपचुनाव हुए पूरे देश भर में, यूपी में दस सीटों के ऊपर होने वाला है। दस सीट में पांच Samajwadi Party के हैं, तीन भारतीय जनता पार्टी, एक निषाद की पार्टी और एक आरएलडी जयंत चौधरी वाली पार्टी। तो दस सीटें हो गई। कांग्रेस पार्टी ये चाह रही है कि इन तीन में से दो हमें दे दो, तीन में से दो हमें दे दो। Akhilesh Yadav की तरफ से संदेश दे दिया गया, जीरो मिलेगा, कुछ नहीं, तुम्हारा है क्या यहां? और अगर आप देंगे तो दिक्कत, नहीं देंगे तो दिक्कत। तो आप ये समझिए कि अभी तक तो साथ में लेकर के वो आगे बिठा करके Akhilesh Yadav को आगे बढ़ाया जा रहा था, तो बहुत बड़ा तीर मारा गया है। लेकिन दोस्ती की टेस्ट राजनीति में तो सीट बंटवारे में ही समझ में आती है। भाई यही Akhilesh Yadav है जिनको मध्य प्रदेश में कमलनाथ ने कह दिया कौन अखिलेश बखलेश, बैठ हटाओ उसको, कौन है ये। दो दो बजे रात तक इंतजार करवाया, उसके बाद बोला कि नहीं मिलेगा टूर टिकट, आपने भगा दिया। तो Akhilesh Yadav ने कहा था कि हम भी यही ट्रीटमेंट देंगे, तो अभी Lok Sabha में तो ट्रीटमेंट नहीं दे पाए क्योंकि इनकी अपनी मजबूरी थी। इस चुनाव में अगर कांग्रेस पार्टी इन दस में से एक भी नहीं लड़ती है तो क्या होगा, तो क्या होगा, इस बात को समझिए। और ये नाक की लड़ाई है। यूपी के अंदर इन दस उपचुनाव में तय होगा कि Lok Sabha चुनाव के दौरान ये इंडी गठबंधन वाले झूठ, मिथ्या, अफवाह, फ्लुक से ये लोग सीटें जीते हैं या फिर भारतीय जनता पार्टी वाकई बहुत ही अनपॉपुलर हो गई है। तो एनडीए के पास पांच, इंडी गठबंधन के पास पांच। अब देखना यह है कि कौन कितनी ज्यादा सीटें लेकर के आता है। अगर Akhilesh Yadav पांच से ज्यादा या पांच लेकर के आते हैं तो इसका मतलब है कि भारतीय जनता पार्टी के रणनीतिकारों के दफ्तरों में, हेडक्वार्टर में, प्रधानमंत्री कार्यालय में, गृह मंत्री के कार्यालय में घंटी बज जानी चाहिए। लेकिन जो खबरें आ रही है, खबर ये आ रही है कि इन दस सीटों पे बहुत ही कड़ा मुकाबला दिया जाएगा। और ये जो, क्योंकि परसेप्शन वाली बात है, ये परसेप्शन की लड़ाई है, अगर भारतीय जनता पार्टी Akhilesh Yadav की जो पांच सीटें हैं उसमें डेंट कर देती है, उसमें सेंध लगा देती है, दो तीन सीटों पे, इन दस में से दो तीन सीटों पे निपटा देती है, तो आप ये समझिए कि ये रास्ता खुल जाएगा अगले असेंबली इलेक्शन के।
मतलब यूपी का उपचुनाव काफी ज्यादा दिलचस्प होगा। चुनाव तो वैसे कल Maharashtra में भी है MLC का, ऐसे में क्या तैयारी है, क्या लगता है कौन बाजी मारेगा?
देखिए, बाजी तो मार चुकी है। जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन वहां पर एक अतिरिक्त सीटें के लिए लड़ रही है, इसका मतलब यह है कि बाजी इसने मार ली। दोनों गठबंधन जो हैं उसके नेताओं को, विधायकों को रिसोर्ट में रखा जा रहा है, होटल में गिनती की जा रही है। लेकिन अंतर क्या है, एक तरफ महाविकास अघाड़ी है जिसने तीन कैंडिडेट खड़ा किया है और उसमें कांग्रेस और शरद पवार और तीसरे उद्धव ठाकरे। शरद पवार की पार्टी से कोई चुनाव नहीं लड़ रहा, वो इसलिए नहीं लड़ रहा क्योंकि वो जानते हैं कि हमारा कैंडिडेट अगर होगा तो वो हार जाएगा, इसलिए उन्होंने समर्थन दिया है कि इज्जत बचानी है। दूसरे तरफ कांग्रेस है जो आसानी से अपनी एक सीट बचा लेगी, लेकिन उद्धव ठाकरे क्या करेंगे? डर उद्धव ठाकरे के पास है और शरद पवार और कांग्रेस ये दोनों मिलकर अभी उद्धव ठाकरे को उनकी औकात बताने में लगे हैं। जिस तरीके से वहां की राजनीति चल रही है, कांग्रेस और शरद पवार ये दोनों बात कर रहे हैं इस बात के लिए कि ये उद्धव ठाकरे की महत्वाकांक्षा धीरे-धीरे बढ़ती जा रही है। ये सही समय है कि इस समय उद्धव ठाकरे को बताओ कि आप एक सीट MLC की जो है उस पर भी आप चुनाव नहीं जीत पाए हैं, इसलिए पूरा स्टेक जो है ये इन लोगों का लगा हुआ है। भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन सहयोगियों का क्या है, वो तो आठ सीटों पर कंफर्टेबली चुनाव जीत पाते, उतनी सीटें तो उनके पास है ही, एक अतिरिक्त सीट है जो इन लोगों से छीनने के लिए उन्होंने एक मैदान में उतारा है। तो वो जो तैयारी कर रहे हैं इन लोगों को झटका देने के लिए, ये तैयारी कर रहे हैं अपनी तीन सीट बचाने के लिए। तो चित्त और पट दोनों तरफ से अगर देखा जाए, भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन में इस समय इस बात की चर्चा हो रही है कि उद्धव ठाकरे को अगर कांग्रेस और पवार ने धोखा दिया तब भी हमारे लिए बेहतर होगा। और उद्धव ठाकरे अगर इन लोगों के धोखे से अपने आप को बचा लिए तब भी हमारे लिए बेहतर होगा, हम तो अपनी सीटें बचा ही लेंगे।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो Lok Sabha चुनाव के बाद Maharashtra में एक बार फिर से एनडीए बनाम इंडिया अलायंस के बीच मुकाबला होने जा रहा है। बीजेपी की रणनीति विपक्ष पर भारी है, रिजॉर्ट पॉलिटिक्स की भी शुरुआत हो गई है, तो कल का चुनाव काफी दिलचस्प होगा। तो दूसरी तरफ Rahul Gandhi पर Akhilesh Yadav भारी पड़ते नजर आ रहे हैं। Akhilesh Yadav लखनऊ से लेकर दिल्ली तक में लगातार बैठकें कर रहे हैं। इंडिया गठबंधन में ही दरार नजर आ रही है। दिल्ली में तो कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी से किनारा कर लिया है, अब सपा से किनारा करने की तैयारी चल रही है। तो इन मुद्दों पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital tv. नमस्कार।